नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Jyotish Zara Hat Ke देख रहे हैं। 6 मार्च से लेकर 24 मार्च तक बुध कुंभ राशि में रहेंगे और 6 मार्च को बुध कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। 6 मार्च से कुंभ राशि में जब ये रहेंगे तो इनको मिल जाएगा सूर्य बुध, सूर्य और बृहस्पति का साथ। बुध तो खुद ही प्रवेश कर रहे हैं, सूर्य लेकिन 16-17 में हट जाते हैं, बाकी समय में बृहस्पति बुध एक साथ रहेंगे। मित्रों, प्रथम दृष्टया यह संकेत जबरदस्त सकारात्मक है, किसी तरह की भी समस्या इसमें नहीं है। यह आपके लिए बहुत कुछ सकारात्मकता पैदा कर रहा है, क्योंकि ये परम मित्र राशि में रहेंगे बुध यहाँ पर, और मिथुन राशि से नवम में रहेंगे और कन्या राशि से छठे रहेंगे। तो मिथुन से नवम, कन्या से छठे, ये, ये अपने घर से इनका मैं जोड़ रहा हूं। इन दोनों स्थितियों में शुभ और अशुभ दोनों है। अब आपकी राशि मेष से लेकर मीन तक अगर है तो उस बीच में आपके लिए इनका ये परिवर्तन क्या कुछ गुल खिलाने वाला है, आइए इसका हम आपको इसकी जानकारी देते हैं। सबसे पहले मेष राशि। मेष के लिए ये खास परिवर्तन एकादश भाव में है, जहां तीसरे और छठे के स्वामी होकर के बैठे हैं मेष के लिए, और अपने से छठे हैं, आपके एकादश भाव में बैठे हैं। यहां पर इनकी उपस्थिति भाग्येश के साथ होने के साथ साथ पंचमेश के साथ भी है, लिहाजा आपके भाग्य में कमी करेंगे ये, क्योंकि आपके त्रिक भावों के स्वामी है ये, और भाग्येश बृहस्पति को निर्बल करने का प्रयास करेंगे। मेष राशि वालों के लिए ये पूरा समय 6 मार्च से लेकर के 24 मार्च तक, 24 को ये मीन में प्रवेश करेंगे। 24 मार्च तक भाग्य में प्रबल कमी रहेगी। बचपना करेंगे, बचकानी हरकतों से कुछ गलत फैसले आपसे होने निश्चित है। कोई क्या कहता है भूल जाइए, लेकिन हम जो कहते हैं इसको याद रखिएगा, क्योंकि ये बुध जो है ये बहुत चंचल ग्रह हैं, राजकुमार हैं, 5 वर्ष के हैं। तो भाग्य में निर्बलता के वजह का ये कारण बन जाएंगे ना, भाग्य को निर्बल यही कर रहे हैं, तो ये कैसे करेंगे? इनके अंदर चंचलता है, बचपना है, तो बचकानी हरकत से आप गलत फैसले लेंगे, जिससे आपका लाभ मार्ग प्रभावित होगा। बच्चों को लेकर के कुछ चिंता और तनाव बढ़ सकता है। बच्चों के कैरियर को लेकर के भी कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं। प्रेम विवाह में बाधा आ सकती है, प्रेम संबंध आपके खत्म हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ से इनकी दृष्टि पड़ रही है आपके पंचम पर भी। पंचमेश साथ में बैठे हैं, बाद में हो सकता है संवर जाए सोलह के बाद, जब पंचमेश सूर्य हटेंगे कुंभ राशि से। वृषभ राशि, वृषभ राशि वालों के लिए स्थिति देखा जाए तो द्वितीय भाव के स्वामी होते हैं और पंचम भाव के स्वामी होते हैं। द्वितीय और पंचम के स्वामी होकर के नवम स्थान पे बैठे रहेंगे। वाणी में वाक पटुता आएगी और जो बोलेंगे सिद्ध हो जाएगा और इंट्यूशन पावर देगा। आपके लिए इंट्यूशन पावर का कारक बन जाएगा, सकारात्मक बन जाएगा। कुटुंब में किसी की वृद्धि हो सकती है, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, रुके काम बन जाएंगे, नए प्रेम संबंध बन सकते हैं। मिथुन राशि, आपके स्वयं राशि के स्वामी होकर के और नवम स्थान में उपस्थिति हुए हैं। जितने पेंडिंग पड़े काम थे सब बना देंगे। धार्मिक यात्राएं करवाएंगे, पुरानी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। बच्चा कंसीव हो सकता है, पुत्र रत्न की प्राप्ति हो सकती है। भगवान गणेश के प्रति आस्था होगा, कुछ विशेष मंदिरों के दर्शन करेंगे, अच्छा रहेगा मिथुन के लिए। कर्क राशि, आपके अष्टम भाव में उपस्थिति हो रही है और द्वादश और तीसरे भाव के स्वामी है। द्वादश का स्वामी होकर के अष्टम भाव में आना, कुछ गलत धारणाएं, गलत लोग संपर्क में आ जाएंगे। कर्क राशि की लड़कियों के लिए समय बहुत घातक है। आपके संपर्क में गंदे लोग आएंगे। 110% रिकॉर्ड कर लीजिए आवाज, कोई माइक लाल रोक नहीं सकता। सावधान रहिएगा, नए प्रपोजल बिल्कुल एक्सेप्ट न करिएगा, कर लिया होगा तो पछताएंगे। अंतरंग संबंध बनने की संभावना है। कुछ गंदे और बहुत घिनौने फैसले हो सकते हैं। कर्क के लिए बड़ा घातक समय चलेगा। सिंह राशि के लिए देखा जाए तो परिस्थितियां आपके सप्तम भाव में आए हैं, द्वितीय भाव के स्वामी और एकादश भाव के स्वामी होकर बहुत सकारात्मक है। कुछ बड़े फैसले लेंगे, धन लाभ होगा, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा, माता-पिता का सहयोग मिलेगा, पार्टनरशिप टिक जाएगी। स्थिति आपके लिए अच्छी है। रुके धन की प्राप्ति की संभावना भी बनती है। कन्या राशि आपके लिए छठे भाव में उपस्थिति है इनकी। आपके खुद के स्वामी होकर गलत फैसलों के कारण कुछ घाटा उठाएंगे, बिजनेस में घाटा होगा, पैसा कहीं ब्लॉक होगा, कोई आपको चीट करेगा, गुप्त दुश्मन बनेंगे, आस्तीन के सांप सामने आ जाएंगे, पुरानी समस्याएं मुखरित होंगी, दाम्पत्य जीवन में बाहरी तत्व का हस्तक्षेप होगा, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा। आपके, आप खुद अपने दुश्मन हैं। आपका लग्न का स्वामी होकर के, राशि का स्वामी होकर छठे में आ गया बुध, स्थिति ठीक नहीं है।
तुला राशि, आपके पंचम में बुध की उपस्थिति जबरदस्त उछाल देने वाली है। नवमेश होकर के आ गए हैं, बारहवें के स्वामी होकर आ गए हैं। बाहरी लोगों के संबंध से बहुत कुछ अच्छा होगा। हालांकि एक जगह दिक्कत करेगा, प्रेम संबंधों में दिक्कत आएगी, क्योंकि पंचम से अष्टमेश होकर के, पंचम से अष्टमेश होकर के पंचम में आए हैं, मतलब मार्केश होकर के अष्टम में आए हैं। तो बारहवें का आपकी कुंडली में तुला राशि वालों के लिए बारहवें का पंचम का संबंध बन गया है। ये गड़बड़ होता है, ये बहुत अच्छी स्थिति में नहीं होता है। जहां पर आपके सबसे बुरे अकारक ग्रह बृहस्पति का साथ इनको मिला है, बट फिर भी भाग्येश हैं तो ज़्यादा नुकसान नहीं होगा और आपको आराम मिलेगा। वृश्चिक राशि, आठवें के स्वामी और ग्यारहवें के स्वामी होकर के चतुर्थ भाव में उपस्थिति है इनकी। अष्टम और एकादश के स्वामी होकर चौथे में आए हैं। ठीक ठीक है, न बहुत बुरा है न बहुत अच्छा है। माता के स्वास्थ्य की चिंता सताएगी, अचल संपत्ति में कुछ विवाद होगा, वाहन से कुछ चोट चपेट की संभावना बन सकती है। बाकी ठीक है, नौकरी वोकरी में कोई विशेष दिक्कत नहीं आएगी। धनुराशि के थर्ड हाउस में इनकी उपस्थिति है और सप्तम और दसम के स्वामी हैं। बहुत मेहनत करवाएंगे। धनुराशि के लिए जबरदस्त मेहनत के कारक बनेंगे, मेहनत से ना भागिएगा। काम की अधिकता रहेगी, पार्टनरशिप टिकेगा, अचल संपत्ति की विवाद से मुक्ति मिलेगी, कोर्ट कचहरी से मुक्ति मिलेगी, मित्र का साथ मिलेगा, घर में किरकारी गूंजेगी। मकर राशि द्वितीय भाव में आपके आए हैं, जहां पर ठीक स्थिति में है, आपके भाग्येश भी हैं, आपके षष्ठेश भी हैं और सेकंड हाउस में आए हैं। वाक सिद्धि होगा, धन की स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी, सुदृढ़ होगी, भाग्य आपका चमकेगा, भाग्य में आपके चार चांद लगेगा, कुछ विशेष आपके कार्य संपन्न होंगे, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, सबसे बेहतरीन स्थिति आपकी बनने वाली है। कुंभ राशि आपकी ही राशि में है और पंचमेश होकर के हैं और अष्टमेश होकर के हैं। पंचम के स्वामी होकर जहां इनकी स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, वहीं अष्टम के स्वामी होने के कारण कुछ बीमारियां अचानक से सामने आ सकती हैं। गुप्त रोग हो सकता है, पेशाब आदि यूरिन से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं। बृहस्पति साथ में है तो महिलाओं को, माताओं बहनों को गर्भ से संबंधित दिक्कतें भी ये दे सकते हैं। लीवर संबंधी प्रॉब्लम होगी। ओवरऑल मिला के देखा जाए तो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बुरे हैं, अदरवाइज ठीक है स्थिति। अंतिम राशि मीन, बारहवें में बैठे हैं आपके और चौथे और सातवें के स्वामी होकर के अच्छी स्थिति है। यात्रा से लाभ होगा, विदेश से संबंधित कुछ विशेष लाभ होगा, कुछ पुराने प्रोजेक्ट जो रुके थे उनको गति मिलेगी और किसी स्त्री से संबंधित कुछ विशेष फायदा होने वाला है।
तो कुछ एक राशियों को देखा जाए तो ज़्यादा दिक्कत है, बाकी तो बहुत समस्याएं नहीं हैं। बुध छोटे बच्चे के कारक हैं, आपसे जो भी गलती होगी वो बचपना में होगी, बुध उसी से संबंधित दिक्कत करेंगे। अदरवाइज स्किन से संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है, ब्रेन न्यूरो की दिक्कत आ सकती है, छोटी मोटी समस्याएं इन जनरल जिन जिन चीज़ों के कारक होते हैं। मित्र की राशि में है तो बहुत परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। भगवान गणेश की आराधना करिएगा, सात्विक रहिएगा, बिल्कुल नॉनवेज नहीं छूना है और पत्थर सत्यानाश करते हैं तो पन्ना सन्ना सब निकाल फेंकिएगा, फिंगर्स को फ्री रखिएगा। शुभकामनाएं देते हैं। जयपुर तीन चार और बाकी शहर आगे बढ़ते हुए देख लीजिए उसकी एक झलक। हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।